दुनिया में लोकतांत्रिक व्यवस्था कम होती जा रही है। लोगों का ऐसी व्यवस्थाओं पर से विश्वास उठता चला जा रहा है, ऐसा कहना है लोकतंत्र सूचकांक 2021 का। और क्या कहता है लोकतंत्र सूचकांक 2021 और भारत को इस सूचकांक में कितना मिला स्कोर, आइए जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार, prabhat exam के YouTube channel में आपका स्वागत है। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको मिलती हैं सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां, जो आपको किसी भी एग्जाम में सफल होने में काफी मदद कर सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, जिसमें हम आपको बताएंगे लोकतंत्र सूचकांक के बारे में। दरअसल ब्रिटेन का जाना माना प्रकाशन समूह the economist group अपने रिसर्च विभाग the intelligence unit की मदद से हर वर्ष एक democracy index जारी करता है। हाल ही में इस यूनिट ने 165 देशों और 2 क्षेत्रों के बारे में अपनी ताज़ा रिपोर्ट जारी की। तो सबसे पहले जानते हैं लोकतंत्र सूचकांक होता क्या है। दरअसल ये रिपोर्ट 5 निष्कर्षों पर आधारित है: चुनावी प्रक्रिया और बहुलवाद, सरकार के कामकाज, राजनीतिक भागीदारी, राजनीतिक संस्कृति और नागरिक स्वतंत्रता। वहीं अगले चरण में सूची को 3 श्रेणियों में विभाजित किया गया है, जिनमें पूर्ण लोकतंत्र, त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र और सत्तावादी शासन वाले राष्ट्र शामिल हैं। तो क्या कहता है लोकतंत्र सूचकांक 2021? तो the economist intelligence unit ने 2021 में 165 स्वतंत्र देशों और 2 क्षेत्रों में लोकतंत्र की स्थिति पर अपनी रिपोर्ट जारी की। रिपोर्ट में दुनिया के 165 लोकतांत्रिक देशों में केवल 21 को ही पूरा लोकतांत्रिक कहा गया है। नॉर्वे को मिले 9.75 अंक। इस रिपोर्ट में नॉर्वे को सबसे बेहतर लोकतांत्रिक देश बताया गया है। नॉर्वे लोकतंत्र सूचकांक 2021 में 9.75 के समग्र स्कोर के साथ शीर्ष पर है, जबकि अफगानिस्तान ने उत्तर कोरिया को 0.32 के समग्र स्कोर के साथ सबसे कम लोकतांत्रिक देश के रूप में विस्थापित किया है। नॉर्वे, न्यूजीलैंड, फिनलैंड, स्वीडन और आइसलैंड शीर्ष 5 देश हैं, जबकि मध्य अफ्रीकी गणराज्य, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, उत्तर कोरिया, म्यांमार और अफगानिस्तान लोकतंत्र सूचकांक 2021 में नीचे के 5 देश हैं। सूची में भारत और अमेरिका को त्रुटिपूर्ण वाले देशों में जगह दी गई है। भारत को जहां 6.9 अंक के साथ 46वां स्थान दिया गया है, वहीं अमेरिका को 26वां स्थान मिला है। वहीं हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान को 104 रैंक के साथ हाइब्रिड शासन में काफी नीचे रखा गया है। बात अगर क्षेत्रों की करें तो democracy index 2021 में एशिया, उत्तर अमेरिका, पश्चिमी यूरोप और लैटिन अमेरिका के बाद चौथे स्थान पर बना हुआ है। 2006 में सूचकांक की शुरुआत के बाद से लैटिन अमेरिका ने 2021 में किसी भी क्षेत्र का सबसे बड़ा झटका दर्ज किया, जिसमें सबसे अधिक संख्या में देशों ने दोहरे अंक में गिरावट दर्ज की है।
सूचकांक की सभी श्रेणियों में क्षेत्र का स्कोर 2021 में गिर गया। 2021 का सूचकांक कहता है कि दुनिया की 1/3 से अधिक आबादी सत्तावादी शासन में रहती है, जबकि सिर्फ 6.4% पूर्ण लोकतंत्र का आनंद लेते हैं। वैश्विक लोकतंत्र स्कोर 5.37 से गिरकर 10 में से 5.28 के निचले स्तर पर आ गया। चलिए अब बात करते हैं सूचकांक में भारत की स्थिति की। भारत को वैश्विक सूचकांक में त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र श्रेणी में रखा गया है। 6.91 के समग्र स्कोर के साथ भारत 46वें स्थान पर है। राजनीतिक संस्कृति पर इसका न्यूनतम स्कोर 5 और चुनावी प्रक्रिया और बहुलवाद पर 8.67 का उच्चतम स्कोर है। नागरिक स्वतंत्रता पर देश का स्कोर 6.18, राजनीतिक भागीदारी पर 7.22 और सरकार के कामकाज पर 7.5 है। हालांकि भारत की रैंक पिछले 2 सालों की अपेक्षा बेहतर हुई है। साल 2020 में जहां 6.61 के स्कोर के साथ भारत की रैंक 53 थी, वहीं साल 2019 में भारत 6.9 के स्कोर के साथ 51वें स्थान पर था। बात अगर 2018 की करें तो भारत इस साल 7.23 के स्कोर के साथ 41वें स्थान पर था। EIU 2021 democracy index के अनुसार हिंदू राष्ट्रवादियों द्वारा धार्मिक और अन्य अल्पसंख्यकों के उत्पीड़न पर नकेल कसने में भारत सरकार की विफलता देश के लोकतंत्र स्कोर पर भारी पड़ रही है, जिसमें हाल के वर्षों में काफी गिरावट आई है। और अब नजर डालते हैं भारत के पड़ोसी देशों की रैंकिंग पर। तो चीन, म्यांमार और अफगानिस्तान को सत्तावादी श्रेणी में रखा गया है। बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान हाइब्रिड शासन में, जबकि श्रीलंका को दोषपूर्ण लोकतंत्र श्रेणी में रखा गया है। EIU ने चीन के बारे में कहा कि हाल के दशकों में देश की उल्लेखनीय आर्थिक सफलता के बावजूद चीन अधिक लोकतांत्रिक नहीं बन पाया है। लोकतंत्र सूचकांक में चीन को सत्तावादी शासन के रूप में वर्गीकृत किया गया है। इसका कुल स्कोर 2.21 है और 148वें स्थान पर बैठता है, जो वैश्विक रैंकिंग के निचले भाग के करीब है। चुनाव प्रक्रिया और बहुलवाद के लिए देश का स्कोर 0 है। चीन चुनावी लोकतंत्र से परहेज करता है। उसके पास स्वतंत्र चुनाव, सार्वभौमिक मताधिकार या बहुदलीय प्रणाली नहीं है। नागरिक स्वतंत्रता के लिए इसका स्कोर 0.88 है। कोई मुफ्त प्रिंट, प्रसारण या सोशल मीडिया नहीं है। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं है और इंटरनेट पर प्रतिबंध है। कोई स्वतंत्र ट्रेड यूनियन नहीं है, कोई स्वतंत्र न्यायपालिका नहीं है और कानून के समक्ष कोई वास्तविक समानता नहीं है। ये राज्य धार्मिक सहिष्णुता का अभ्यास नहीं करता है और नियमित रूप से यातना का उपयोग करता है।
और अब जानते हैं EIU की 2021 democracy index report के संपादक जोआन होय क्या कहते हैं। होय का कहना है कि EIU की 2021 democracy index report लगातार दूसरे वर्ष दुनिया भर में लोकतंत्र और स्वतंत्रता पर कोविड-19 के निरंतर नकारात्मक प्रभाव को दर्शाती है। हालांकि एशिया ने 2016 तक स्थापित की गई ऊपर की गति को बनाए रखने के लिए संघर्ष किया है, लेकिन इस क्षेत्र ने अपने समग्र क्षेत्रीय औसत स्कोर में लगातार दूसरी गिरावट का अनुभव किया है। EIU की democracy index report वैश्विक लोकतंत्र की स्थिति का एक स्नैपशॉट प्रदान करती है।